हेलो friends, welcome back to my channel Nishi evergreen topics. Friends, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि जो माताएं ब्रेस्ट फीड करा रही हैं और उनके जो ब्रेस्ट के निप्पल हैं वो छिल जाते हैं, कट लग जाता है, ब्लड निकलने लगता है और बच्चे को दूध पिलाते वक्त बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, दर्द होता है, तो इसके लिए आप क्या घरेलू उपाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैं आपको बताऊंगी कि इसका क्या कारण होता है। अगर आपके निप्पल में क्रैक हो जाता है, ब्लीडिंग होने लगती है, तो इसके कारण क्या हो सकते हैं। यदि आपका शिशु स्तनपान के समय स्तन का बड़ा हिस्सा मुंह में नहीं ले पा रहा है तो आपका निप्पल शिशु की जीभ और तालू के बीच भिज जाता है। इससे आपके निप्पल में दर्द होगा और जल्द ही उनमें क्रैक भी हो जाता है, यानी आपका निप्पल, और उनमें कट लग जाते हैं और रक्त स्राव यानी खून भी आने लगता है। शिशु को निप्पल सही ढंग से मुंह में लेने में मदद करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको अपने बच्चे को दूध पिलाने के लिए या तो किसी डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए या फिर जिस जो एक्सपीरियंस लेडी है उनसे आप सलाह लें कि आपको आपको अपने बच्चे को दूध किस तरह से पिलाना है, क्योंकि जो न्यू मदर होती है उन्हें नहीं पता होता है कि बच्चे को किस तरह से दूध पिलाया जाता है और वो इस परेशानी का शिकार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको जब अपने बच्चे को दूध पिलाना है तो उस दूध पिलाने के जो ढंग है उसमें थोड़ा बदलाव करने की ज़रूरत है, तो ये परेशानी आपके सामने बिल्कुल भी नहीं आएगी। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं इस वीडियो में आपको बता दूं, अगर आप बच्चों की परेशानी से रिलेटेड अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता देना चाहती हूँ, अगर आपको इस वीडियो में उपाय नेचुरल और घरेलू उपाय लगते हैं और अच्छे लगते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा न्यू मदर्स पर जो ब्रेस्ट फीड करा रही हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जब आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराती हैं तो बच्चा जो है वो निप्पल को बहुत ज़्यादा टाइटली चूस लेता है, इसलिए भी निप्पल में क्रैक आ जाते हैं, तो ब्रेस्ट में दिक्कत होने लगती है। तो इसके लिए मैं आपको कुछ उपाय बता रही हूँ, आप इनको करिए, हंड्रेड परसेंट आपको आराम मिलेगा और कर कर ज़रूर देखिएगा, तभी आप आ, समझ पाएंगे कि ये वीडियो कितनी ज़्यादा लाभदायक थी आपके लिए। तो आप सबसे पहले करिएगा सरसों का तेल। सरसों के तेल को आप थोड़ा निवाया करिए, निवाया मतलब गुनगुना, जैसे आपकी स्किन सहन कर सके। तो आप उस गुनगुने तेल को जब अपने आप बच्चे को दूध पिला देते हैं तो उसके बाद उसे तुरंत लगा लें और जब तक लगा रहने दें जब तक आप अपने बच्चे को दूध नहीं पिला रही हैं नेक्स्ट टाइम तक। और जब अगर आप नेक्स्ट टाइम पे पिला रही हैं तो उसे साफ़ करके अपने बच्चे को दूध पिला लें। नेक्स्ट उपाय आप कर सकते हैं एलोवेरा जेल। जो आपका निप्पल कट गया है, छिल गया है, क्रैक हो गया है, आप उस पर दूध पिलाने के बाद एलोवेरा जेल लगाएं और फिर नेक्स्ट टाइम जब पिलाएं तो उसे साफ़ कर कर पिलाएं और पिलाने के बाद फिर दोबारा लगा लें। नेक्स्ट रेमेडी आप कर सकते हैं breastmilk.
फ्रेंड्स, ब्रेस्ट मिल्क में इतने एंटीबायोटिक गुण होते हैं कि अगर आप अपने ब्रेस्ट मिल्क को अपने कटे हुए निप्पल पर या क्रैक हुए ब्रेस्ट पर लगाते हैं तो वो भी बहुत जल्दी सही हो जाता है। तो आप अपना ब्रेस्ट मिल्क भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट उपाय आप कर सकते हैं नारियल का तेल। नारियल का तेल भी बहुत ज़्यादा गुणकारी और लाभदायक होता है और ये भी आप अपने बच्चे को दूध पिलाएं, उसके बाद जब आपके बच्चे का पेट भर जाए उसके बाद लगाएं। और जब नेक्स्ट टाइम तक आपको दूध नहीं पिला रहे हैं जब तक लगा रहने दें, और जब पिलाएं तो इसको साफ़ कर कर अपने बच्चे को आप दूध पिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारे जो उपाय हैं ये बहुत ही नेचुरल हैं और बहुत ही घरेलू तरीका है इनका। आप इनको अगर करेंगे और आप अगर भूल भी जाते हैं नींद में, अगर मान लिया आपने रात को इसको यूज़ किया है और आप उसको साफ़, निप्पल को साफ़ करना, ब्रेस्ट को साफ़ करना भूल गए और अपने बच्चे को दूध ऐसे ही पिला लिया, तो ये इतनी अच्छी मतलब चीज़ें हैं कि अगर आपके बच्चे के पेट में चली भी जाती हैं, अगर आप भूल गए हैं बाय चांस इसे साफ़ करना, तो भी कोई परेशानी नहीं होगी बच्चे को। ये सब खाने पीने वाली चीज़ें हैं तो कुछ भी बच्चे को परेशानी नहीं होगी। लेकिन अगर आप कोई मेडिकल ट्यूब लगाते हैं या अदर चीज़ें कुछ मेडिकल की यूज़ करते हैं, दवाइयाँ वगैरह, तो वो आपके बच्चे को परेशानी उससे हो सकती है। अगर आप बहुत मतलब ध्यान नहीं, बाय चांस हो जाता है, बाय मिस्टेक अगर ये ऐसा हो जाता है तो आपके बच्चे को परेशानी हो सकती है। लेकिन ये जो उपाय हैं ये बिल्कुल ही नेचुरल और घरेलू तरीके हैं, आप इनको यूज़ करिए और आपके बच्चे के अगर मुंह में ये चला भी जाता है जाने अनजाने तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और फ्रेंड्स, कमेंट में ज़रूर बताएगा कि ये उपाय आपको कैसे लगे। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे और हंड्रेड परसेंट ये काम करने वाले उपाय हैं, ये हमने यूज़ किए हुए हैं, तो आप इनको ज़रूर करिए। और जो न्यू मदर्स हैं उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। Thank you, thanks for watching, धन्यवाद।